दोस्तों आप सभी का स्वागत है प्रो ब्लोगिंग आइडिया यूटूब चैनल पे लास्ट वीडियो में मैंने आप सबको बताया था कि आप दो मिनिट में 1000 प्लस वाड का कंटेंट फ्री में कैसे जनर्ट कर सकते हैं आप सब ने वीडियो को बहुत प्यार दिया है आप लोग ने वीडियो को बहुत पसंद किया था तो आज के वीडियो में मैं आप सबको बताऊंगा कि आप फ्री में unlimited content कैसे जनर्ट कर सकते हैं तो वीडियो को आखरे तक जरूर देखिएगा वीडियो संबनित कोई भी आपका सुजाप हो तो comment section में comment करके जरूर बताईएगा अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक subscribe नहीं किया है तो चैनल को subscribe करके bell notification को जरूर on कर दिजेगा ताकि आप लोग के लिए इस तरह के और भी नया नय वीडियो में लेके आते रहूँगा और जैसे मैं नया वीडियो अपलोड करता हूँ तो आपको सबसे पहले जो है notification मिल जाएगा वीडियो पसंद आया तो वीडियो को like और share भी जरूर कर दिजेगा पिछली वीडियो में मैंने आप सबको बताया था कि आप दो मिनिट में थाउजंद प्लस वाड का फ्री आर्टिकल कैसे जरूर कर सकते हैं एनी वोड के मदद से आज मैं आपको ये वीडियो में बताऊंगा एनिवर्ट के हेल्प से आप अनलिमिटेट फ्री में आर्टिकल कैसे जनरेट कर सकते हैं वीडियो को आखरे तक जरूर देखिएगा वीडियो सम्मादित कोई भी अगर आपका सुजाब हो तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताईएगा वीडियो शुरू करने से पहले आप सब को एक चीज बताना चाहता हूं अगर आप वेबस्टिंग बाई करना चाहते हैं तो होस्टिंगर जो है बहुत ही अच्छा होस्टिंग प्रवाइट कर रहा है होस्टिंगर का होस्टिंग 69 रुपिज से स्टार्ट होता है यहाँ पे आपको 69 रुपिज पर मंद वाला प्लान में एक वेबसाइट होस्ट कर सकते हैं अगर आपको वह सारे वेबसाइट को अगर होस्ट करना है तो इनका प्रीम वेबस्टिंग या तो बिजनेस वेबस् coupon code का जानकरी भी वीडियो को description में है आप उस coupon code को जिसे इंटर करोगे आपको जो भी price है उस price के उपर और भी additional discount मिल जाएगा Any word में आप अगर free plan में जाते हैं तो free plan में जो है आपको thousand word का article जनरेट करने के लिए मिलता है अगर आप इसका कोई भी trial plan लेते हैं तो यहाँ पर जो है आपको कोई credit card का details इंटर करने के जोरोत नहीं पड़ेगा लेकिन आप 5000 word तक का article जो है जनरेट कर सकते हैं पर मैं आपको अभी जो trick बताऊंगा उसके मदद से आप unlimited article यहाँ से आप जनरेट कर पाएंगे दोस्तों सबसे पहले आप सबको Google में जाना है Google में जाने पद सर्च करना एक website इसका नाम है temp email जैसे कि आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे यह इसका भी website का link में वीडियो का description में दे दूँगा जैसे आप temp email सर्च करते हैं तो सबसे पहले जो result आएगा यह वेबसाइट क इसको आपको simply open करना है यहां से आप free में email id generate कर सकते हैं और इसी टूल के help से आप any word में unlimited sign up करके unlimited article generate कर सकते हैं तो मैं आपको अभी बताऊंगा कैसे करना है simply जो email id यहाँ पर आपको generate हुआ है उसको copy कर लेना है कॉपी करने के बाद आपको आना है any word का website में और sign up के उपर क्लिक करना है और यहाँ पे आपको sign up के लिए email id पेस करना है और आपको यहाँ पे जो भी password रखना है और password आपको इंटर करना है तो यहाँ पे मैं simply passport को जो ही इंटर कर लेता हूँ उसके वाद sign up के उपर क्लिक कर देता हूँ जैसे आप sign up के उपर आप क्लिक करते हैं तो यह any word website जो है एक verification के लिए email बेचता है तो आपको फिर से जाना है temp email के उपर यहाँ पे आप देख सकते हैं यह जो temp email को website में थोड़ा सा नीचे अगर आते हैं तो यहाँ पे आपको एक email रिसीव हुआ है यहाँ पे देख सकते हैं एनिवाट से एक verification email आ जाता है तो आपको simply क्या करना है इसके उपर क्लिक करना है और email को जो है verify करना है यहाँ पे verify email का option आ रहा है इसको उपर आपको simply क्लिक कर देना है जैसे आप क्लिक कर देते हैं आपका यह जो account successfully sign up हो जाएगा यहाँ पर देख सकते हैं 7 days का यहाँ पर services activate हो चुका है get start के उपर आपको क्लिक करना है और आपको सेलेक करना है कि आपको आपका organization क्या है और आपके company में कितने लोग काम कर देख सकते हैं यहाँ पर हमारा account successfully sign up हो चुका है यहाँ पर यह free services आपको यहाँ पर मिलता है इसमें आप 5000 word का article आप जनरेट कर सकते हैं जैसे आपको 5000 word का limit खतम हो जाता है फिर से time email में जाके दूसरा email आपको create करना है और दुबारा से आपको फिर any word में आकर sign up करना है फिर से आपको 5000 word का limit मिल जाएगा इसी तरीके से अगर आपको article का word का limit कितना है वो चेक करना है तो आप यहाँ पर प्रोफाइल के नीचे आप क्लिक करेंगे तो account setting दीखेगा यहाँ पर आपको दिखाई देगा आपको यहाँ पर 5000 word में मैंने कुछ भी use नहीं किया हूँ क्योंकि अभी वीडियो में आपके सामने यह account sign up क दिखा रहा है और available जो वाड है उसमें limit 5000 दिखा रहा है जैसे आपको limit खतम हो जाएगा यहाँ पर आपको दिखाई देगा फिर से दुबारा से account बना के दुबारा साफ फिर से 5000 word का limit ले सकते हैं दोस्तों एक चीज़ का जरू दियान दीजिएगा दुबारा जब भी आप किस तरीके से यहाँ से आप unlimited email generate कर सकते हैं और unlimited email के मदद से आप unlimited signup करके unlimited article जो है generate कर सकते हैं उमीद करते हूँ आप सबको ये वीडियो पसंद आया होगा अगर आपको ये वीडियो पसंद आये तो वीडियो को लाइक और सेर जरूर कर दीजेगा और कमेंड करके बताइए अगले वीडियो में आप कौन सा टॉपिक के ओपर चाहते हैं तो अगले वीडियो में मिलेंगे तब तक के लिए अपना ख्याल रख लिए बाबाई एंट टेक कियर